शिवने जिले की क्रशी उपज मंडी छपारा में सौमवार को सहक उपनिरिख्षक मनोज मरकाम 13,000 रुपे की नगत रिश्वत लेते पकड़ाया है जानकारी के मुताबिक बखारी के शिवन करशी केंदर के संचालक और तारन ने जबलपो लोकायुक्त शिकायत की गई थी मंडी का आनलाइन रिकार्ट चड़ाने इस्टाग आनलाइन दर्ज़ करने के एवज में रिश्वत मांगी गई थी जिसके पर योजनाबत तरीके से वेपारी के दुआरा लोकायुक्त में शिकायत किये गई जिसके बाद सुमवार को लोकायुक्त की टीम में 16 परा करसी उपजमंडी पहुँच कर छापा मार कर जहां उप मिरिक्षक मनोज मरकाम की तलासी ली गई वहां से मरुज मरकाम के पास से रिस्वत की रासी 13,000 रूपे पाई गए जिस पर लोकायुक्तों ने कारिवाई की है वेपारी द्वारा बताया गया कि लगातार उसे रिस्वत के लिए परसान किया जा रहा था जिसके पूरो भी कई बार कई कामों के एवज में रिस्वत ली गई है जिसे मांसिक रूप से परसान थे और उन्होंने इसी के चलते लोकायुक्तों में शिकायद की इस कारेवाई के बाद मंडी में मुझुत करमचारियों में हरकम मत चुका है मेरा जो पुराना स्टॉक था उसको चड़ाने के लिए मेरे से तीरह जार रुपे की मांग की गई थी किया नाम लेखे हैं शिव तार ऑफ मेरी शिवयम क्रशी के नाम से दुकान ग्राम बखारी में ऑती है । और मेरा खात बीच का भी व्यपार है और गले कहां चारार Чया आपर है यह लगभध सार एक साल से मेरे को चोटी मोटी राकम मांग के लगभध मेरे से 4 एक लाक रुपे की वसूली की गई है। करें मन्डी शुल्क ऑनलाइन हैं, मनोज मरकाम, किया गया था। मन्डी शुल्क को ऑनलाइन करने के एवज में। इनके द्वारा हमारे फर्यादी से ए्लगार की मांग की गई थी। आज हम लोग उन्हें थेराजार रुपे लेते हुए पकड़ा है। कारवाई जा रही है कौन को न है आप तेख रहे हमारा चैनल एस डेव्य 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूलें